तो आज की क्लास में बेटा हम लोग स्टार्ट करेंगे पाइनस की life cycle. Very very important point है, पाइनस की लाइफ साइकिल आज हम स्टडी करेंगे। तो पाइनस की लाइफ साइकिल में सबसे पहला पॉइंट क्या आता है? It is the most common and widely distributed genus of the gymnosperm. Gymnosperm का सबसे कॉमन और सबसे वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड जो जीनस है वो कौन सा है? It is Pinus. ठीक है, सेकंड पॉइंट आता है कि इसकी क्लास कौन सी है, कौन सी क्लास से बिलोंग करता है, ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो ये पाइनस जो है ये बिलोंग करता है कॉनिफेरोप्सिडा क्लास से। साइकस और पाइनस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो जरूर बेटा इनको अच्छे से याद करें जिम्नोस्पर्म के। अक्रेंस की बात करें तो इसके लगभग लगभग आप अगर हम अक्रेंस की बात करें तो ये आपको मोस्टली टेम्परेट रीजन्स में मिलता है, जबकि हमने साइकस में क्या कहा था बेटा कि वो tropical and sub tropical regions में मिलता है। हमें कंपैरिजन करना पड़ेगा दोनों का, जबकि ये किस में मिलता है? It is found in temperate regions, और टेम्परेट रीजन भी कहाँ के? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के। It is found in temperate areas of northern hemisphere. और इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में ये हमें कहाँ मिलेगा? इंडिया में ये हमें मिलेगा बेटा हिमालय एंड अदर हिल्स में, हिमालय एंड अदर हिल्स में। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना। ये लगभग लगभग 7500 फीट एल्टीट्यूड पे पाया जाता है। ठीक है, एल्टीट्यूड कितने एल्टीट्यूड पे मिलता है? 7500 फीट एल्टीट्यूड पे ये हमें मिलता है बेटा जनरली। तो that means ये हिली एरियाज में पाया जाता है। ठीक है, कॉमन स्पीसीज की बात करें तो इसकी लगभग लगभग 117 स्पीसीज पाई गई है। कई बुक्स में आपको 105 स्पीसीज भी देखने को मिलेंगी, लेकिन रिसेंट जो डाटा है वो कितने हैं? 115, 117 स्पीसीज का है। और इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में the genus is represented by 6 species. India में ये सिर्फ कितनी स्पीसीज से रिप्रेजेंट होता है? It was represented by 6 species. जबकि साइकस की अगर हम बात करें तो उसकी टोटल 27 स्पीसीज थी, जिसमें से 6 इंडिया में थी। तो इंडिया में साइकस की भी 6 स्पीसीज है और पाइनस की भी 6 स्पीसीज है। तो पाइनस की 6 स्पीसीज जो इंडिया में कॉमनली पाई जाती हैं वो कौन कौन सी है बेटा? Pinus roxburghii, जिसको बेटा कहा जाता है चिड़ पाइन, चीड़ के पेड़ बोला जाता है चिड़ पाइन, ठीक है। तो पाइनस रॉक्सबर्गी को कॉमनली क्या कहा जाता है? चिड़ पाइन कहा जाता है। पाइनस वैलीचियना, पाइनस वैलीचियना, पाइनस वैलीचियना जो है इसके मेंबर्स को कॉमनली केल कहा जाता है या ब्लू पाइन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है बेटा? केल या ब्लू पाइन। ध्यान रखना, पाइनस रॉक्सबर्गी जो है इसको कॉमनली क्या कहा जाता है? चिड़ पाइन। पाइनस वैलीचियना इसको कॉमनली क्या कहा जाता है? केल या ब्लू पाइन भी इसको हम बोलते हैं। पाइनस इंसुलैरिस, पाइनस इंसुलैरिस जो है इसको कॉमनली कहा जाता है खासी पाइंस, खासी पाइंस, ठीक है। पाइनस जिरार्डियना, पाइनस जिरार्डियना को कहा जाता है बेटा चिलगोजा। चिलगोजा देखा है आपने कभी? चिलगोजा बोलते हैं, ड्राई फ्रूट्स में आता है। कभी ये फ्रूट आपने देखा हो तो बेटा ये है चिलगोजा, ड्राई फ्रूट की तरह आता है, जो हमारी किशमिश होती है उसके जैसा टेस्ट होता है इसका। ये है आपका चिलगोजा, ड्राई फ्रूट्स में आता है। तो चिलगोजा क्या है? इट इज पाइनस जिरार्डियना, इसको कॉमनली कहा जाता है चिलगोजा। इसी तरीके से नेक्स्ट स्पीसीज इसकी आती है, fifth species, that is Pinus armandii. Pinus armandii को कॉमनली आर्मंडीज पाइन भी बोला जाता है, आर्मंडीज पाइन भी बोला जाता है, ठीक है। और लास्ट इसकी स्पीसीज जो इंडिया में मिलती है वो कौन सी है? पाइनस मरकुसी। पाइनस मरकुसी को कॉमनली कहा जाता है मरकुस पाइन, मरकुस पाइन। तो ये कुछ छह स्पीसीज है जो इंडिया के अंदर पाइनस की पाई जाती है, जिनमें से सबसे ज्यादा कॉमन है चिड़ पाइन, ठीक है, ख-, ये आपका चिलगोजा, ये कॉमनली हमें पता है। केल किसको कहते हैं? ब्लू पाइन। पाइनस वैलिचियना को हम केल कहते हैं। तो ये कुछ छह स्पीसीज है जो इंडिया के अंदर पाइनस की पाई जाती है। तो ये तो था इनकी अक्रेंस को लेकर के, कहाँ पे मिलती हैं, कॉमन स्पीसीज कौन कौन सी हैं। अब हम बात करते हैं इनके कैरेक्टरिस्टिक की। तो कैरेक्टरिस्टिक में सबसे पहले आता है इनकी शेप को लेकर के। तो जो पाइन ट्रीज होते हैं, जो पाइनस जो प्लांट्स होते हैं, they have pyramidal, और एक्सकरंट शेप। इनकी शेप कैसी होती है? या तो पिरामिडल होते हैं या फिर कैसे होते हैं बेटा, एक्सकरेंट अपीयरेंस होती है। अब क्वेश्चन आता है कि पिरामिडल या एक्सकरेंट अपीयरेंस का मतलब क्या है, कैसी अपीयरेंस होती है, ठीक है। तो पिरामिडल या एक्सकरेंट अपीयरेंस का मतलब है कि लोअर ब्रांचेस, लोअर ब्रांचेस लॉन्गर, नीचे की ब्रांचेस लॉन्गर होती है and upper branches shorter, upper branches shorter. बेटा आप देखोगे तो नीचे की ब्रांचेस इनकी बड़ी होती हैं, जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे ब्रांचेस का साइज क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। तो ये कैसी शेप आ जाती है, ये शेप आती है पिरामिड की शेप। कैसी शेप आती है, पिरामिडल शेप। जबकि साइकस प्लांट में शेप कैसी आ रही थी, पाम लाइक अपीयरेंस आ रही थी। कैसी अपीयरेंस आ रही थी, पाम लाइक ट्रीज थे। ये कैसे हैं, पिरामिडल है या एक्सकरेंट है, ठीक है। मेन प्लांट बॉडी इनकी भी कैसी है, स्पोरोफिटिक, क्योंकि जिम्नोस्पर्म की मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, स्पोरोफिटिक डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती है। हैप्लोइड फेज सिर्फ कुछ ही सेल से रिप्रेजेंट होता है, तो इनकी भी मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, स्पोरोफिटिक होती है। और जो मेन प्लांट बॉडी होती है इनकी, it gets divided into three parts, root, stem and leaves, ठीक है। अब रूट कैसी होती है इनमें, तो जैसा कि हमने पहले कहा था कि इनके केस में horizontally spreading tap root system होता है, क्योंकि जिम्नोस्पर्म्स में टैप रूट सिस्टम ही होता है, तो इनके अंदर horizontally spreading tap root system होता है। लेकिन इसके साथ साथ peg like downwardly directed, peg like downwardly directed root भी प्रेजेंट होती है एट सम इंटरवल, ठीक है, एट इंटरवल्स। जगह जगह पे आपको peg like downwardly directed roots भी आपको मिलेंगी। हालांकि जो मेन हॉरिजॉन्टल रूट होती है वो तो टैप रूट सिस्टम की होती है, लेकिन इसके साथ साथ जगह जगह पे कुछ इंटरवल्स पे peg like downwardly directed roots भी होती है, ठीक है। फाइनर जो रूट होती है इनकी, क्योंकि हमने पहले भी पढ़ा है कि रूट पाइनस के अंदर माइकोराइजल एसोसिएशन मिलती है, तो जो फाइनर रूट्स होती हैं उनमें दो तरह की रूट यहाँ पे मिलेंगी, या तो नॉर्मल रूट मिलेंगी या फिर माइकोराइजल रूट्स मिलेंगी। माइकोराइजा की फॉर्मेशन कर लेती है, मतलब रूट्स जो होती हैं वो फंगाई के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन कर जाती है। तो दोनों में क्या डिफरेंस मिलेगा? एक तो माइकोराइजल जो एसोसिएशन रूट्स करती हैं they occur near soil surface, वो आपको बिल्कुल सोयल सरफेस के पास मिलेंगे, ठीक है। दूसरा क्या है, ना तो इनके ऊपर रूट हेयर्स होते हैं ना ही रूट कैप होती है। जैसा कि हमने कोरलॉइड रूट्स में भी कहा था कि उनके केस में भी जो कोरलॉइड रूट्स थी उनके ऊपर ना तो रूट हेयर्स थे ना ही रूट कैप थी, तो they are devoid of root hairs and root cap. जबकि जो नॉर्मल रूट्स होती हैं उनमें रूट हेयर भी प्रेजेंट होते हैं और रूट कैप भी क्या होती है बेटा, प्रेजेंट होती है। जबकि माइकोराइजल और कोरलॉइड जो रूट जो हमने बताई थी साइकस के केस में, उनमें ना तो रूट हेयर प्रेजेंट है ना ही रूट कैप प्रेजेंट है। तो ये साइकस और पाइनस के बीच का डिफरेंस आ जाता है। साइकस में कोरेलॉइड रूट बनती है और पाइनस में माइकोराइजल रूट बनती है। अब हम आते हैं स्टेम के ऊपर कि स्टेम कैसी हो। तो ध्यान देना, स्टेम जो होती है it is mainly, main stem जो होगी वो स्ट्रेट होगी बेटा। मेन स्टेम कैसी होगी? स्ट्रेट। और मेन स्टेम जो होती है इनकी वो टेन टू फिफ्टी मीटर तक चली जाती है। कितनी मीटर की चली जाती है? टेन टू फिफ्टी मीटर की। और वो मोनोपोडियल ब्रांचिंग शो करती है। कैसे ब्रांचिंग शो करती है? मोनोपोडियल ब्रांचिंग, सिम्पोडियल शो नहीं करती है। जबकि साइकस में हमने दोनों देखा था, फीमेल में मोनोपोडियल और मेल में आपकी सिम्पोडियल, जबकि यहाँ पे कैसी होती है? मोनोपोडियल ब्रांचिंग ही होती है, ठीक है। लेकिन दो तरह की ब्रांचिंग हमारे पास है, एक तो है आपकी लॉन्गर ब्रांचेस जो कि नीचे की तरफ है, ठीक है। लॉन्गर ब्रांचेस लॉन्ग क्यों है? क्योंकि उन्होंने अनलिमिटेड ग्रोथ को शो किया है। किसको शो कर रहे हैं? अनलिमिटेड ग्रोथ को। और शॉर्टर ब्रांचेज शॉर्टर क्यों है? Because they show limited growth, क्योंकि उन्होंने लिमिटेड ग्रोथ को शो किया, ठीक है। अब शॉर्टर ब्रांचेस पे क्या होता है बेटा? सेवन टू सिक्सटीन स्केली लीव्स होंगी at the base and one to five needle shaped foliage leaves.
at the apex. मतलब ये क्या कहना चाह रहा है, जैसे ये एक शॉर्ट ब्रांच है तो इसके टिप के ऊपर तो 1 टू 5 फॉलिएज लीव्स होंगे और बेस के ऊपर 7 टू 16 स्केली लीव्स होंगे। ऐसी अपीयरेंस होती है। ध्यान से देखना कि जो शॉर्टर ब्रांचेस हैं वो लिमिटेड ग्रोथ, ये तो अनलिमिटेड शो कर रही हैं तो हम इनका नंबर नहीं बता सकते, लेकिन शॉर्टर ब्रांचेस जो है वो लिमिटेड ग्रोथ शो कर रही हैं, तो उनपे 7 टू 16 स्केली लीव्स होंगे बेस के ऊपर और 1 टू 5 निडल शेप्ड लीव्स होंगे एट द एपेक्स। ठीक है, लीव्स हमने बता ही दिया दो तरह के होंगे, या तो स्केली लीव्स होंगे या फिर फोलिएज लीव्स होंगे। और फोलिएज लीफ कैसे होंगे? निडल शेप्ड। कॉनिफर्स में हमने बताया था निडल शेप्ड लीव्ड होता है। ठीक है, तो ये तो था इनके बारे में, मेन प्लांट बॉडी के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं रिप्रोडक्शन के बारे में कि इनमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है। तो अगर हम बेटा बात करें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की, तो पाइनस के केस में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन एब्सेंट होती है, जबकि साइकस में फ्लैशी बल्बिल से हो रही थी। ध्यान रखना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो पाइनस प्लांट मोनोशियस है, जबकि साइकस प्लांट कैसा था? डाइओशियस। मोनोशियस है इसका मतलब क्या है, एक ही प्लांट में मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी प्रेजेंट होगा और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी प्रेजेंट होगा। Within the same plant both sex organs are present. अब सेक्स ऑर्गन्स जो है वो किस में बनेंगे ये हमें पता ही है। इनके केस में कॉन की फॉर्मेशन होती है, तो मेल पार्ट जहाँ एक ही प्लांट में मेल कॉन भी डेवलप होगी और फीमेल कॉन भी डेवलप होगी, दोनों कॉन एक ही पार्ट में डेवलप होंगी। मेल कॉन जो डेवलप होगी it was develop on long branches, ये लॉन्ग ब्रांचेस पर डेवलप होगी। और लॉन्ग ब्रांचेस आपको कहाँ मिलेंगी? Lower part of the plant, lower part of the plant. मैंने क्या कहा बेटा, ये मेन प्लांट है, इसके नीचे वाली ब्रांचेस लॉन्गर है, ऊपर वाली ब्रांचेस क्या है, शॉर्टर है। तो लॉन्गर ब्रांचेस पे तो आपकी क्या डेवलप होंगी बेटा, मेल कॉन। मेल कॉन कहाँ डेवलप होंगी? लोअर ब्रांचेस पे, लॉन्गर ब्रांचेस पे, लंबी है लेकिन प्लांट के नीचे वाले हिस्से में प्रेजेंट। ठीक है, और फीमेल कॉन डेवलप होंगी किस पे बेटा, दे डेवलप ऑन द, या तो हम कह दें अपर ब्रांच, जो प्लांट के अपर साइड में जो ब्रांचेस है, या हम ये भी कह सकते हैं शॉर्टर ब्रांचेस पे डेवलप होंगी, क्योंकि ऊपर की तरफ कैसी ब्रांचेस है, शॉर्टर ब्रांचेस है।
ठीक है, अब मेल कोन जो डेवलप होती हैं ये लगभग लगभग 15 टू 140 के क्लस्टर में डेवलप होती हैं और फीमेल कोन 2 टू 6 के हॉल्स में डेवलप होती हैं। किसमें डेवलप होती हैं? 2 टू 6 के हॉल्स में। ध्यान देना बेटा, मेल कोन लोअर ब्रांचेस पे बनेगा, लॉन्गर ब्रांचेस पे बनेगा और female cone upper and shorter branches पे बनेगा। मेल कॉन डेवलप होते हैं इन क्लस्टर ऑफ 15 टू 140 और फीमेल कॉन डेवलप होते हैं in cluster of whole of 2 to 6। ठीक है, अब क्वेश्चन आता है कि हर कोन में क्या-क्या स्ट्रक्चर होंगी, तो ये तो आपको पता ही है, एक कॉन किससे बनी है, एग्रीगेट ऑफ स्पोरोफिल से, तो वही हमें पढ़ना है। तो इनका जो कोन होता है it has a short stalk, एक छोटी सी स्टॉक होगी। इसके अलावा एक सेंट्रल एक्सिस होगा, सेंट्रल एक्सिस, और उस सेंट्रल एक्सिस पे 60 टू 135 माइक्रोस्पोरोफिल होंगी। मतलब अगर हम इमेजिनरी इमेज बनाएं तो एक छोटी सी स्टॉक होगी, उसके बाद एक सेंट्रल एक्सिस होगा और इस सेंट्रल एक्सिस पे ऐसे सर्कल में, अलग-अलग सर्कल में ऐसे 16 टू 135 माइक्रोस्पोरोफिल अरेंज होंगे। तो मतलब ऐसी ऐसी अपीयरेंस आपको दिखाई देगी, ये आपके अलग-अलग सर्कल्स में डेवलप हो जाएंगे। तो ऐसी कोन आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो हर कोन में एक शॉर्ट स्टॉक होगी, एक सेंट्रल एक्सिस होगा, ये हो गया सेंट्रल एक्सिस, और इस सेंट्रल एक्सिस के ऊपर आपके 60 टू 150 क्या 135 क्या होंगे, माइक्रोस्पोरोफिल। जबकि जो फीमेल कोन होती है ना, उसमें भी क्या होता है, एक स्टॉक होती है, सेंट्रल एक्सिस होता है और उसके अराउंड क्या डेवलप होते हैं, आपके मेगास्पोरोफिल डेवलप होते हैं। लेकिन इसमें जो स्टॉक होती है वो साइज उसका अलग अलग, इसमें तो शॉर्ट स्टॉक होती है, इनमें क्या होता है, अगर यंग कोन है तो जो स्टॉक होगी वो स्ट्रेट होगी and nearly upright, nearly upright. लेकिन अगर कोन ओल्डर होगी है, मैच्योर होगी है, ओल्डर कोन होगी है, तो ये जो स्टॉक होती है डाउनवर्ड बेंड कर जाती है। ये ध्यान रखना, जैसे ये स्टॉक पहले तो ऐसी है सीधी अपराइट, जैसे ही कोन मैच्योर होगी ये नीचे की तरफ बेंड कर जाएगी। सेंट्रल एक्सिस की बात करें तो सेंट्रल एक्सिस में आपको क्या अटैच होगा, 75 टू 150 पेयर्ड स्केल्स होंगे।
यहाँ पे तो हमने सीधा कह दिया था कि 60 टू 135 माइक्रोस्पोरोफिल होते हैं, इसमें 75 टू 150 पेयर्ड स्केल्स होते हैं। लेकिन इसमें दो तरह के स्केल्स होते हैं, जो लोअर साइड में होगा वो तो ब्रैक्ट स्केल होंगे। कैसे स्केल होंगे? ब्रैक्ट स्केल। और जो अपर साइड में होंगे उनको हम बोलेंगे ओव्यूलिफेरस स्केल। बेटा ओव्यूलिफेरस स्केल्स हम किसको कह रहे हैं? हम कह रहे हैं मेगास्पोरोफिल को। यहाँ पे तो सेंट्रल एक्सिस के अराउंड सिर्फ और सिर्फ माइक्रोस्पोरोफिल अरेंज थे। यहाँ क्या होगा? सेंट्रल एक्सिस के अराउंड आपका नीचे की साइड में तो ब्रैक्ट स्केल होंगे और ऊपर की साइड में ओव्यूलिफेरस स्केल्स होंगे। कैसे स्केल्स होंगे? ओव्यूलिफेरस स्केल। दो तरह के स्केल्स होते हैं, तो ये चीज ध्यान रखना। अभी आगे हम मेगास्पोरोफिल और माइक्रोस्पोरोफिल की स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे। इस लेक्चर में हम इतना ही पढ़ रहे थे बेटा, तो मैं।